बारत और चीन के बीच पिछले कई मेहनों से गतिरोच जारी है बीते दिनों लोगसभा में रक्षा मंतरी राजनात सिंग ने चीन की पोल खोल कर रख दी राजनात ने चीन को लोगसभा से जम कर सुनाया और एलान कर दिया कि अगर चीन युद्ध चाता है तो भारत उसके लिए भी तैयार है इस दोरान लोगसभा में विपक्ष और पक्ष के सभी सांसत मौझूद थे कॉंग्रेस फिराक में थे कि एक बार प्रेड़ चीन की सहारे वो मोधी सरकार को खेरेगी लेकिन राजनात की बात और मोधी का चीन को लेकर स्टेंड देख कर कॉंग्रेस को विपक्ष का साथ नहीं मिल रहा है लोग समा में कॉंग्रेस उस समय अकेली पढ़ गई जब राजनास सिंग के बयान के बात कॉंग्रेस की निताध ही रंजन चोधरी ने उनसे कुछ स्पष्टी करण मांगा लेकिन स्पीकर उसके लिए तयार नहीं हुए इस बात से नाराज होकर कॉंग्रेस ने वाक आउट करने का फैसला किया लेकिन कॉंग्रेस को वाक आउट में ज़्यादा दलो का साथ नहीं मिला कॉंग्रेस के साथ के वल टीमके के सदस्यों ने ही वाक आउट किया जब कि मोदी सरकार की प्रखार विरुधी त्रेडमुल कॉंग्रेस की सदस सदन में बैठे रहे त्रेडमुल कॉंग्रेस के लावा BJD, YSR कॉंग्रेस, TDP और लेफ्ट पार्टे के सदस्य ने भी कॉंग्रेस का सवर्थन नहीं किया इसके पहले जब लोग सबय स्पीकर ओम बेरला के अधक्षता में सदन के बिजनिस एडवाइसरी कमेटे के बैठक हुई तो उसमें भी यही नजारा देखने को मिला बैठक के बिलकुल आकिर में जब कमेटे के सदस अधिर रंजन चोधरी ने सरकार से चीन के मसले पर राजणास जिंग के बैयान के सदन में चर्चा की मांग की तो कमेटे के दूसरे सदस और त्रड़मुन कॉंग्रेस के सांसर कल्यार बनर जी ने उनका समर्थन नहीं किया उल्टे बनर जी ने अधिर रंजन चोधरी की बात का विरोध करते वे कहा कि ये मामला बेहत सम्वेदन शील है लिया जैस पर रक्षा मंतरी के बैयान के बाद चर्चा करना ठीक नहीं होगा अलाकि राजनात के बैयान के बाद कॉंग्रेस के पूरत धक्ष राहुल गाधी चीन मसले में जरूर सरकार को घेरते दिखे लेकिन चीन मामले पर अब कॉंग्रेस अकेली पड़ गई है और दूसरे दलों को भी समझ में आ गया कि कॉंग्रेस चीन के साहरे अपनी राजनी चमका रही है इसलिए अब कोई भी दल कॉंग्रेस का साथ नहीं दे रहा है बीर